आपके चहरे की रंगत को बहुत सी चीज़ें प्रभावत करती हैं वो चाहे सूरज की रोष्णी हो धुआ हो तना हो या फिर आपका खानपान आप इन कारकों को तो खत्व नहीं कर सकती लेकिन अगर आप चाहें तो मिनिटों में गोरी निखरी त्वचा जरूर पा सकती हैं कई बार गोरी रंगत कुद्रती होती है लेकिन इसे बनाया रखने के लिए भी कुछ नकुछ तो करना ही पड़ता है बाजार में ऐसे कई उत्पाद हैं जो दावा करते हैं कि उनके एक बार के इस्तमाल से ही त्वचा निखर जाएगी लेकिन यह खतरनाक हो सकता है अगर आप वाकई गोरी रंगत पाना चाहती है और केमिकल प्रोडक्ट्स को हाथ भी नहीं लगाना चाहती तो यह घरेलो उपाय जो मैं अब आपको बताने जा रही हैं शहद ब्लीच की तरह काम करता है और साथी तवचा को भी मौशुराइज करता है इसमें एंटी बैक्टीरि मौशूद होता है जो कि एक नेचरल ब्लीच है हाथ में दही लेकर उससे चहरे पर मसाज कीजिए और बाद में हल्की गुनगुने पानी से चहरे को साफ कर लीजे पपीता भी एक नेचरल ब्लीच है पपीते का एक टुपड़ा काट ले और उसे अच्छी तरह से चहरे पर करीब 2-3 मिनट बाद चहरे को दोले आपको साफ तोर पर अंतर नजर आएगा बताने की हल्दी एंटिसेप्टिक होने के साथ यह एंटिवेक्टीरियल भी है यह तवचा के लिए बहुत फायदेमंद है साथ ही इस किन टूम को भी निखारने का काम करती है हल्दी में कुछ मात्रा दूद की मिलाकर लगाने से बहुत पायदा होगा उमीद करती हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले